आज हम आप लोगों को H two S gas detector के बारे में बताने जा रहे हैं। H two S gas detector जो कि एक toxic gas detector है, जिसमें दो पार्ट हैं जो आपको यहाँ पे दिखा दे रहे हैं। पहला ये आपका इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है, दूसरा ये सेंसर पार्ट है। सेंसर पार्ट में जो है ये हमारा से, इसमें सेंसर होता है और इधर इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स में हमारा जो कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पे सिग्नल केबल टर्मिनेशन होगा या पावर केबल टर्मिनेशन होगा वो सब होगा यहाँ पे। और उसके बाद ये डिस्प्ले यूनिट है, इसके अंदर माइक्रो प्रोसेसर और जो कन्वर्टर्स लगे हुए हैं वो सारी चीज़ें हैं। तो ये जो एच टू एस है, ये एच टू एस एक टॉक्सिक गैस है और ये इसका जो यूनिट है वो पी पी एम, पी पी एम मतलब पार्ट्स पर मिलियन। तो ये ये बताता है कि कितने पार्टिकल्स पर मिलियन है, ये इसको डिटेक्ट करके बताता है। और ये hydrogen sulphide H two S को डिटेक्ट करने के लिए डिटेक्टर है। तो इस तरह का डिटेक्टर है। इसका जो working principle है ये हमारा इलेक्ट्रो मतलब ये इलेक्ट्रोकेमिकल सेंसर पे काम करता है। इसके अंदर इलेक्ट्रोकेमिकल सेंसर लगा हुआ है जो कि ये केमिकल एच टू एस से जब अपना रिएक्शन करता है उसके बाद ये कुछ मिली वोल्ट्स प्रोड्यूस करता है या इलेक्ट्रिकल सिग्नल प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से हमारे इस सेंसर को पता चलता है कि हाँ यहाँ पे गैस प्रेजेंस है। और जितना ज़्यादा इलेक्ट्रिकल हमारा ये सिग्नल बढ़ता जाएगा उसी के हिसाब से ये gas detector अपना वैल्यू को बढ़ाता जाएगा और ये सिग्नल जनरेट करेगा। इसका सिग्नल जो जनरेट होता है वो एनालॉग सिग्नल होता है। एनालॉग सिग्नल में हमारा क्या होगा, four to twenty milli amps ये सेंड करेगा। कहाँ तक ट्रांसमिट करेगा, हमारे कंट्रोल रूम तक। वहाँ पे हम और इसके बाद इसमें अगर हमने कुछ और सेफ्टी इक्विपमेंट्स लगा रखे हैं, जैसे हमारा इसमें बजर वगैरह लगा रखा है, अलार्म सिस्टम लगा रखा है, तो वो सारी चीज़ें एक्टिवेट हो जाएंगी और हमें पता लग जाएगा कि हमारा H two S gas leak हो चुका है या लीक हो रहा है। तो उसके बाद हम उसके बचने के लिए जो भी उपाय है वो सारी चीज़ें करेंगे।